इकट्ठा होना पड़ेगा भाई, बिना इसके कोई रास्ता नहीं है। और इन संगठनों को छोड़ो और इन संगठनों को पैसा देना बंद करो, ये संगठन हमारे लिए जहर है। ये बातें जैसे जैसे आगे बढ़ रही हैं वैसे वैसे इन संगठनों की खलबली मची। अपने बच्चों को सेंटर में और केंद्र में रखे और चिंतन करना शुरू करो और सोचना शुरू करो। तो सोचो कि अपने बच्चों को बचाने के लिए आप
Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
समण संघ के बारे में एक प्रश्न यहाँ पूछा हमारे एक नए साथी ने, अगर वो जुड़े हुए हैं तो, कि समण संघ आखिर है क्या और समण संघ क्या करता है, किस तरह से काम करता है, किस तरह से ही चलता है, किस तरह से ही चलाता है। इसकी बहुत सारी वीडियो लगभग कंसेप्ट के नाम से आ रही हैं और धीरे धीरे वो बन रही हैं। बहुत जल्दी और भी कई पोर्टल खुलेंगे, कुछ लोग और भी यूट्यूब चैनल बनाएंगे, पता चल जाए कि समण संघ का कंसेप्ट है क्या। एक लाइन में तो यह है कि हम सबको जुड़ना है और जुड़ने के लिए लोगों को जोड़ना है, क्योंकि जुड़ेंगे तब जब हम जोड़ेंगे, बिना जुड़े तो हम जुड़ेंगे नहीं। कोई भी चीज बिना जुड़े जुड़ती नहीं है, तो हम भी जब तक जुड़ेंगे नहीं तब तक जुड़ नहीं पाएंगे। कोई जोड़े हमें या खुद जोड़े हम, तब जुड़ेंगे। बहुत कोई ज्यादा चिंतक होगा, बहुत ज्यादा कोई दिमाग को दिन रात चलाता होगा, जिसको सोसाइटी की, समाज की चिंता होगी। अच्छा, सोसाइटी और समाज की चिंता को साइड में रखो, सोसाइटी, सोसाइटी और समाज की चिंता मत करो, अपनी चिंता करो। तो कोई अपनी चिंता भी करता होगा तो दिन रात सोचता होगा पैसा कमाने के बारे में, पढ़ने के बारे में, लिखने के बारे में, आगे बढ़ने के बारे में। आगे बढ़ने का मतलब भारत में जमीन, जायदाद, पैसा, ये सब होना चाहिए, इसको आगे बढ़ना बोलते हैं। अच्छा, अपनी भी चिंता छोड़ो, क्योंकि उम्र चालीस पैंतालीस पचास की लोगों की हो गई होगी, जिनके पास अच्छी नौकरियां रही हैं या जो रिटायर हो चुके हैं। अब अपने बच्चों की सुनो, क्योंकि सारे काम आपने बच्चों के लिए किए हैं। तो अपने बच्चों को सेंटर में और केंद्र में रखे और चिंतन करना शुरू करो और सोचना शुरू करो। तो सोचो कि अपने बच्चों को बचाने के लिए आपने क्या क्या अब तक किया, क्योंकि सुरक्षा के लिए आपने, या नौकरी के लिए आपने, या पढ़ाने के लिए आपने, या उनके सुख और सुविधा के लिए आपने, या उनके भविष्य के लिए आपने पैसा इकट्ठा किया। ये सारे काम जितने संभव हैं एक माता-पिता करता है और वो किए भी होंगे।
इससे ज़्यादा अगर किसी ने चिंतन किया है तो वो आगे सोचेगा कि मेरे बच्चों का भविष्य कैसा रहना चाहिए और कैसा होना चाहिए। कोई डॉक्टर Ambedkar की तरह सोचने वाला होगा, कोई बुद्ध की तरह सोचने वाला होगा तो उसको 100, 200, 300, 400 साल आगे का भी दिखाई देगा, बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा। जैसे मैं यहाँ बैठा हूं, आप सब देख रहे हैं, वैसे ही 300, 400, 500 साल का सब दिखाई देता है। अगर कोई अच्छा चिंतक होगा और अच्छा सोचने वाला होगा, अच्छा विचार नहीं होगा, तो वो सारे बच्चों को देखेगा कि सारे बच्चों की स्थिति क्या होने वाली है और क्या नहीं है। वो सारी चीजें एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके दिखाई देती हैं प्रेजेंट की सिचुएशन के हिसाब से, और फ्यूचर में जो हुआ है, जो पहले हो चुका है उसमें और जो चल रहा है उसके हिसाब से वो गुणा भाग कर लेता है कि आगे क्या होने वाला है। और थोड़ा भी अगर गुणा भाग करेगा और थोड़ा भी अगर समझेगा, थोड़ा भी अगर ये जानेगा, तो उसको ये समझ में आ जाएगा कि समण संघ के अलावा अब कोई रास्ता नहीं है और समण संघ ही आखिरी उम्मीद है और आखिरी रास्ता है जो हमारे बच्चों को और हमको बचा सकता है। तो कोई यहाँ जो पहली बार जुड़ा है या दूसरी बार जुड़ा है या जो चिंतन कम करता है या चिंतन नहीं करता है या अपने पैसे में अपनी नौकरी में ज़्यादा बिजी है, बाई चांस जुड़ गया है, तो वो सोच सकता है कि ये लोग भी कोई संगठन वाले होंगे, समण संघ का प्रचार कर रहे हैं, जैसे बाकी संगठन करते हैं वैसे ये भी प्रचार कर रहे हैं। तो समण संघ की जो विशेषता है वो देसाई सर ने बता दी हैं। देसाई सर बाईपास हार्ट की उनकी सर्जरी हो रखी है, बहुत ज़्यादा वो अपने आप को ध्यान रखते हैं, बड़े बीमार रहते हैं, मगर फिर भी समण संघ के लिए गुजरात में पूरी कमिटमेंट के साथ में काम कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत दूर तक का देख लिया है कि 100, 200, 300, 400 साल बाद क्या होने वाला है। इसलिए वो पूरी ताकत से और पूरी हिम्मत से लगे पड़े हैं। इतने ज़्यादा चैलेंजिंग पोजीशन है उनकी बॉडी की, उनके शरीर की, फिर भी दिन रात लगे हुए हैं। शरीर का पूरा ध्यान रखते हैं क्योंकि उनको ज़्यादा जीना है और ज़्यादा काम करना है। जीवन के अंतिम पड़ाव में है, मगर किसी जवान आदमी से ज़्यादा काम कर रहे हैं, क्योंकि फ्यूचर का 200-300 साल का दिखाई देता है जिस आदमी को 400 साल का दिखाई देता है, वो आदमी मर नहीं सकता, वो आदमी थक नहीं सकता, वो आदमी रुक नहीं सकता। रुकता और थकता वो है जिसको एक घंटे बाद का भी नहीं दिखाई देता कि उसके साथ क्या होने वाला है। हमारे जो लोग हैं, जो चिंतक हैं, जो विचारक हैं, ज्यादा बड़े चिंतक विचारक नहीं है। ऐसा मत समझना कि कोई बहुत ज्यादा चिंतक विचारक हैं, बस थोड़े बहुत नाम के चिंतक विचारक हैं। तो उन्होंने अपनी पूरी ताकत लगाई सोच की, और सोच का घोड़ा कहां तक दौड़ा, एक संगठन बनाने का। सही सोचा उन्होंने जितनी उनकी सोच थी, और उन्होंने कहा कि ये संगठन बना के हम बच जाएंगे।
तो एक संगठन होता तो बच जाते, इसमें कोई शक नहीं है। मगर जब संगठन के दो हिस्से हो गए और जब संगठन चार हो गए और चार से आठ हो गए और आठ से सोलह हो गए, तो संगठन चलाने वाले, बनाने वाले भी ये जानते हैं कि इससे कहीं कोई बदलाव नहीं होने वाला। और जब भी आप उनसे ये कहोगे कि भाई सत्तर साल में हमारे अधिकार आने की बजाय चले कैसे गए, तो वो कहते हैं कि भाई आप सब एक नहीं हुए। यानी कि वो इस गलती का ठीकरा भी हमारे सर ही फोड़ते हैं कि आप एक नहीं हुए, यानी हमारे जैसे साधारण लोगों को कहते हैं कि आप एक नहीं हुए। वो ये तो वो जानते हैं कि एक होते तो जीत जाते। तो अब हमारी बारी है उनसे ये पूछने की कि भाई आप क्यों नहीं एक हुए? आप तो एक ही संगठन थे, तो आपने एक के दो, दो के चार, चार के आठ, आठ के सोलह के बत्तीस के चौसठ कैसे बना दिए और कैसे ये चार लाख पहुंचा दिए? हमारी बारी है पूछने की। ये बात सबको लगातार लगातार पूछनी चाहिए। इस बात को आप पूछोगे नहीं तो आप बच नहीं पाओगे, आपके बच्चे बच नहीं पाएंगे, क्योंकि इसके पूछने में उन लोगों को या तो शर्म आएगी, या छोड़ के भागेंगे, या कोई जवाब देंगे, या कोई बहाना बनाएंगे, या चुप रहेंगे, या हमको गाली बकेंगे, या पूछने वाले को गाली बकेंगे, या हमको ब्लेम करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे, मगर जो प्रतिक्रिया वो देंगे वो प्रतिक्रिया सार्थक होगी। आपका दिमाग खोलने के लिए वो प्रतिक्रिया बहुत जरूरी है कि आखिर ये कहते क्या है और क्या बात ये सोचते हैं। तो जितने भी लोग थे उन्होंने ट्राई किया कि बाबा साहब ने कहा कि प्रबुद्ध भारत बनाने से हमें बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी, तो प्रबुद्ध भारत बनाने के लिए बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग संगठन बनाए। भाई प्रबुद्ध भारत बना रहे हो या प्रबुद्ध मोहल्ला बना रहे हो, या प्रबुद्ध जिला बना रहे हो, या प्रबुद्ध तहसील बना रहे हो, या प्र, या प्रबुद्ध कोई कॉलोनी बना रहे हो, क्या बना रहे हो प्रबुद्ध? प्रबुद्ध भारत बनाने के लिए कहा था, तो भारत का एक प्रबुद्ध सिस्टम होना चाहिए था, एक संघ होना चाहिए था, एक बात होनी चाहिए थी। कौन सी दिक्कत है? कितने सालों से फोन चल रहा है? 99 से तो मोबाइल फोन मेरे पास है। जब मोबाइल फोन आए आए थे तब से मोबाइल फोन मेरे पास है, और 99 को 23 साल हो गए, और 23 साल से पहले एमटीएनएल और बीएसएनएल की लाइनें चलती थी पूरे देश के अंदर, एसटीडी चलती थी, टेलीग्राम चलते थे, चिट्ठियां चलती थी, आना जाना चलता था, रेल चलती थी, बसें चलती थी, और साइकिल तो थी थी जिसमें पैसा नहीं लगता था। तो जोड़ने के लिए बहाना नहीं चलेगा कि भाई हमें तो पहुंच नहीं सकते थे। ये कोई बुद्ध का जमाना नहीं है। बुद्ध भी अपने जमाने में पैदल चल के और बौद्ध गया से और बनारस आ जाते हैं, सिर्फ अपने पुराने पांच साथी मिले, पैदल, ना कोई चप्पल है ना कोई जूता है, और जंगल ही जंगल है, शेर खा जा, चीता खा जा, कुछ भी खाने को मिले ना मिले, अकेले चलना, और रास्ते का पता नहीं कौन से रास्ते टेढ़े कौन से रास्ते में, तो पूछ पूछ के जाना, पूछ पूछ के आना। तो सिद्धार्थ गौतम बुद्ध जैसा आदमी जब पैदल चल के पहुंच सकता है तो आपके पैरों में कौन सी मेहंदी लगी हुई है जो प्रबुद्ध भारत बनाने के लिए भारत के स्तर पर एक चीज नहीं बना पाए।
जो राजनीति करने वाले लोग हैं, सब लोगों ने उन पर दाव खेला और सब लोगों ने पूरी ताकत से एक जितनी मेहनत हो सकती है उतनी मेहनत एक सिस्टम को खड़ा करने में की। वो सिस्टम दो बन गए, तीन राजनीतिक पार्टियाँ बन गई, चार बन गई, पाँच बन गई, दस बन गई, नंबर ही नहीं है, नाम भी याद नहीं रहते, इतनी राजनीतिक पार्टियाँ हैं। भाई राजनीतिक पार्टी बनाते हो और ऊपर से कहते हो कि संविधान ने हमको राजनीतिक पार्टी बनाने की आज़ादी दी है, और एक बड़ा चालाक तो हमारा जो समण संघ का लीडर है राजनीतिक पार्टी का, जब हमने उससे पूछा यहीं पोर्टल पर, तो वो कहता है कि वोटर को गुलाम नहीं बनाया जा सकता, वोटर की आज़ादी है, पार्टियाँ तो खड़ी होंगी, जिसको चाहे उसको वोट दे। कितना अच्छा जवाब है कि वोटर कहेगा जी हमको गुलाम में बनाओ पार्टियाँ। अरे भाई वोटर को गुलाम नहीं बनाया जा सकता, वो तो बात ठीक है, मगर आप गुलाम को गुलाम बनाने में क्यों लगे पड़े हो? कब बाबा साहब Ambedkar ने यह कहा कि आपने 20 पार्टियाँ बनानी है, 30 पार्टियाँ बनानी है, 40 पार्टियाँ बनानी है, एक सेंटेंस तो लिख के जाते जिसके नाम पे पार्टियाँ बनाते हो। जिसने संविधान बनाया उसमें कहीं बताया कि इसको आपको यहाँ हजार पार्टी बना के चुनाव लड़ना है तब आपका भला होगा। किसी बच्चे से भी पूछोगे कि हजार पार्टियाँ बना के भला होता है तो वो भी कह देगा पागल हो क्या, पार्टी एक होगी तो सारे लोग उसमें वोट डालेंगे। तो पार्टी का सिस्टम डेमोक्रेटिक होना चाहिए। तो पार्टी में कोई ऊंच नीच होती है, खराब होती है, तो वो सिस्टम ठीक होना चाहिए। वो सिस्टम ठीक नहीं है, इसलिए पार्टियाँ बदलती बदलती चली जाती हैं। लड़कों ने दल बल के संगठन बनाए, उनको पार्टी बनाने की जल्दी पड़ गई, सामाजिक सेवा गई बाहर में, पहले राजनीतिक नेता बनो। जो आर्थिक लोग हैं उनको जल्दी मच गई कि समाज के पास दो पैसे आ गए तो इनको बड़ी बड़ी स्कीमें बता के इनसे पैसा लेके कोई इंडस्ट्री इंडस्ट्री का सपना दिखा के और बड़े सारे फ्रॉड कर कर मारे, इतने फ्रॉड कर मारे उन लोगों ने कि लोगों ने पैसे देने बंद कर दिए। तो वो आर्थिक रास्ता भी लगभग खत्म सा हो गया। तो सारे रास्ते बंद हो गए इन नेताओं की वजह से, इन दलालों की वजह से, और ये जो पद और पोस्ट लेके बैठे हुए थे उनकी वजह से। कोई भी व्यक्ति यकीन नहीं करता, ना संगठन पे करता, ना राजनीतिक पार्टी पे करता है, ना ही जो प्रबुद्ध लोग, जो धार्मिक लोग आते हैं, जो प्रबुद्ध भारत बनाने आते हैं, ना उन पे करता है, ना ही लड़कों पे करता है। एक अविश्वास का माहौल चारों तरफ है और लोग त्राहिमान त्राहिमान परेशान परेशान हैं। कोई रास्ता नहीं, एक रास्ता बचता है बस, और वो समण संघ है। कोई भी कहीं तक दूर दूर तक घूम के चला है, जिसको जहाँ जाना है वहाँ जाके मत्था टेके, जिसको जहाँ जाना है वहाँ जाके उस संगठन को ट्राई करे, देखे, जिसको जहाँ जाना है वहाँ जाके काम करे, और जिन्होंने काम कर लिए उनके एक्सपीरियंस पूछ ले, उनके बारे में पता कर ले, उनकी हिस्ट्री के बारे में पता कर ले। कहीं कोई परिणाम सत्तर सालों में आया नहीं, कोई सत्तर साल में परिणाम नहीं आया, कोई उन्नीस बीस छोटा मोटा आया हो तो उसके बाद में नुकसान ज्यादा हो गए।
और सत्तर साल में जो जमा पूंजी बाबा साहब हमें दे के गए थे, वो सब खर्च हो गई, बेकार हो गई, लुट गई, बर्बाद हो गई। संवैधानिक अधिकार चले गए और ऑलमोस्ट हम उसी पोजीशन में हैं जहाँ से बाबा साहब ने उठाए थे। बस दस बारह साल, पंद्रह बीस साल और दूर हैं। ये थोड़े बहुत जो लोगों के पास पैसे आए हैं, जो एजुकेशन आई है और जो हेल्थ आई है, वो जो सेहत आई है वो भी चली जाएगी और जो पैसा आया है वो तो जा ही रहा है और नौकरियाँ तो अब है ही नहीं और कानूनी अधिकार कोई राइट मिल नहीं रहे। तो जब ये चीज़ नहीं मिलेंगी तो ये जो मोटे मोटे फूले फूले गाले ये पिचक जाएँगे। मजदूरी का काम भी नहीं मिलेगा इस बार क्योंकि मशीनें आ गई हैं। और जिन कामों को आप परंपरागत काम मांग, मानते थे वो सब बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में होता है। छोटे छोटे काम वो चल नहीं रहे। छोटे छोटे स्मॉल स्केल वाले तो आज भी परेशान हैं, उनके काम तो वैसे ही बंद हैं क्योंकि बड़ी बड़ी इंडस्ट्री और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ आ गई हैं। उसमें बल्क में आता है और भारत में नहीं बन रहा है वो वो भारत के बाहर और जो कंट्री है वहाँ से बन बन के आ रहा है। तो यहाँ तो बेरोजगारी और भी ज़्यादा है। इसलिए कोई भी संगठन कामयाब नहीं है क्योंकि संगठन अपने आप को नहीं बचा पा रहे हैं। सरकारी कर्मचारियों के जितने संगठन हैं वो आपको बचा ना पाने की स्थिति में है, उनके तो डिपार्टमेंट ही बिक गए, उनके तो संगठन ही खत्म हो गए, ना रहेगा डिपार्टमेंट और ना रहेगा उनका संगठन। तो ले दे के जो सरकारी नौकरियाँ थी वो लगभग खत्म है, लगभग खत्म है। और जो रिटायर्ड लोग हैं उनकी पेंशन दस बारह साल में मर मरा जाएँगे और पेंशन खत्म हो जाएगी, तो सड़क पर आने का पूरा इंतज़ाम है। इसलिए कोई भी व्यक्ति जो अभी समण संघ के बारे में नहीं समझ रहा है या नहीं जानना है या नहीं जानना चाहता है या नहीं इसको फैलाना चाहता है, वो थोड़े बहुत दिन बाद आएगा समण संघ में ही। समण संघ के अलावा कोई और रास्ता नहीं है कि वो बच जाए या उसके बच्चे बच जाएँ। तो समण संघ है क्या? दरअसल समण संघ भारत के समण लोगों का समूह है और इसकी कोई मेंबरशिप फ़ीस नहीं है और इसका कोई फाउंडर नहीं है। इसके फाउंडर समण लोग रहे हैं, बुद्ध से भी पहले के समण। कोई नया आदमी है तो उसको बता सकते हैं कि समण संघ इतना पावरफुल था कि सिद्धार्थ गौतम जो बाद में बुद्ध बने उनको भी देश निकाला, यानी कि शाक्य संघ कपिल वस्तु का निकाले का ऑर्डर पास किया था। और इतना बड़ा खेती है व्यक्ति जिसके खेतों में हज़ार हल चला करते थे, उसको भी समण संघ की बात मानते हुए देश निकाले का आदेश हुआ, देश छोड़ना पड़ा उसको घर गृहस्थी वाले को, जबकि इतना मेहनती आदमी और इतना बड़ा खेतिया था। तो समण संघ तब से स्थापित है। उससे पहले होगा क्योंकि लिखित हिस्ट्री तो बुद्ध के बाद आई है। जो भारत की हिस्ट्री है वो बुद्ध से चलती है, तो बुद्ध से पहले का सिर्फ़ ज़िक्र है उसमें कि समण संघ ने ऐसे ऐसे आदेश दिया। तो इसके स्थापित लोग वही हैं जो हमारे माता पिता हैं, जो हमारे दादा दादी हैं, जो हमारे नाना नानी हैं। उन्हों के ही बनाए हुए नियम हैं जो यहाँ चलते हैं कि सारे के सारे समान होंगे, क्योंकि संघ के अंदर भेदभाव ऊंच नीच छोटा बड़ा नहीं होता। संघ के अंदर सारे मनुष्य बराबर हैं जो समण है।
तो समण है तो फिर दूसरे लोग कौन है? दूसरे लोग हैं बम्मड़। बम्मड़ से उनका अलग मामला है, उन्होंने अपना अलग संघ बना रखा है, यहाँ उनका कोई मतलब नहीं है, वो अपने संघ में जाएँ। ये समण लोगों का संघ है, वो समण लोग संघ इसमें आए। तो यहाँ कोई भी व्यक्ति किसी को समण संघ में आने से रोक नहीं सकता, क्योंकि जो समण में पैदा होता है उसका पैदाइशी बर्थ राइट होता है। जैसे भारत में पैदा होगा तो भारत का नागरिक होगा, वैसे ही अगर समण है और पैदा होगा तो समण संघ का मेंबर हो जाएगा पैदा होते ही। उसको कोई फार्म वार्म नहीं भरना, कहीं उसका डिक्लेरेशन नहीं है, कहीं उसके गले में पट्टा नहीं पड़ता, कहीं कोई उसको सर्टिफिकेट नहीं मिलता, कहीं कोई उसकी पर्ची नहीं करती, और कभी उसको जिंदगी में कोई पैसा देना नहीं। समण संघ ने कभी भी आम आदमी से कोई पैसा लिया ही नहीं और ना वो कभी जिंदगी में लेगा। तो यहाँ ना कोई चंदा है, ना रसीद है, ना पैसा है, या कोई चीज नहीं है। कोई आपसे पैसा नहीं मांगेगा। कोई पैसा माँगता है तो वो गद्दार है, समण संघ के नाम पर धोखेबाज है, आप उसकी एफ I R करा सकते हैं। तो समण संघ का कोई मालिक भी नहीं होता, पहले भी कोई मालिक नहीं था। पुरानी हिस्ट्री से लेके आज तक समण संघ का कोई मालिक ही नहीं मिला, कोई मालिक नहीं मिला। हाँ, बुद्ध ने समण संघ में जो भिक्खु संघ और भिक्खुणी संघ के नियम थे और जो उपासक संघ और उपासिका संघ के नियम थे वो बनाए जो बाद में लिखित में आए, मगर बुद्ध इसके मालिक नहीं है, क्योंकि बुद्ध ने ना तो कभी इसका मालिकाना हक स्वीकार किया और ना ही मालिकाना हक कभी ट्रांसफर किया। संगठनों के मालिकाना हक ट्रांसफर होते हैं क्योंकि संगठन रजिस्टर्ड होते हैं। तो एक व्यक्ति जो गद्दी पे बैठता है या उसका प्रधान होता है या उसका जनरल सेक्रेटरी होता है या उसका सर्वे सर्वा होता है या उसका प्रमुख होता है या उसका प्रधान चेयरमैन होता है, या तो वो किसी को मनोनीत करता है या उसकी संतानें आती हैं और वो बाद में उस पर काबिज हो जाती हैं। ये हमारी गद्दी है, ये हमारी पीठ है, ये ये हमारा मठ है, उसके मालिक हो जाते हैं, उन जमीन जायदाद के मालिक हो जाते हैं। समण संघ ने पहले से लेके आज तक कभी कोई जमीन जायदाद नहीं बनाई, क्योंकि पूरा महाभारत ही समण संघ का है। कोई बेवकूफ होगा जो अपने खेत में से काट के छोटे टुकड़े को ये कहे कि अब मैं इसकी रजिस्ट्री कराऊँगा, मैं इसका मालिक हूँ। तो कौन बेवकूफ होगा जो सौ बीघे के खेत में से ये कहे कि मैं चार बीघे इसमें से काट के इसकी रजिस्ट्री अपने नाम नाम कराऊँगा। जो सौ बीघे का मालिक है तो उसकी रजिस्ट्री क्या करानी। तो समण संघ महाभारत में जो महाभारत पूरा है वो समण संघियों का है, इसलिए कोई रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है और कोई जायदाद नहीं खरीदता समण संघ, क्योंकि सारी प्रॉपर्टियाँ जितनी भी हैं, जितनी भी हैं पूरे भारत में, वो समण संघ के लोगों की हैं और वो समण संघ ही की हैं। तो इसलिए वो प्रॉपर्टी नहीं खरीदता, पैसे इकट्ठे नहीं करता। तो यहाँ सारे के सारे, जैसा अभी देसाई सर ने बताया कि हमारे गुजरात में एक कहावत चलती है कि जो अन्न समान खाते हैं वो समान रहते हैं, यानी कि जो एक सा खाना खाते हैं वो हमेशा एक रहते हैं। तो यहाँ खाना भी एक सा ही खाते हैं। सब लोग अपने छह पराठे लेके आते हैं, सारे पराठे एक साथ मिलाए जाते हैं। फिर जिसके जो मनाए जितने पराठे ले ले वो ले ले, वो सारा खाना एक हो जाता है, संघ का हो जाता है। तो यहाँ खाना भी एक है, तो यहाँ मन भी एक है, तो यहाँ बैठना उठना भी एक है। यहाँ सारे या तो नीचे बैठेंगे और या कुर्सी पे बैठेंगे तो अपना अपना पैसा देंगे। यहाँ कोई किसी की गाड़ी में फ्री नहीं चढ़ता। अगर कहीं दूर आना जाना है और गाड़ी पाँच सीटर है, चार सीटर है, जितने लोग बैठे हैं वो तेल का, पानी का, टोल का, सबका खर्चा बराबर देते हैं। यहाँ कोई किसी की गाड़ी में नहीं बैठ के आता। ये समण संघ के पुराने सिद्धांत हैं और समण संघ में जो काम होता है वो सबकी सहमति से होता है, वोटिंग से होता है, उसका हाउस लगता है। यहाँ भी हाउस लगता है। पहले उपोसत लगते थे, आज उनको हाउस बोलते हैं। और वही काम पार्लियामेंट में होता है, पार्लियामेंट के अंदर भी हाउस लगते हैं। पार्लियामेंट का सिस्टम और समण संघ का सिस्टम डिट्टो सेम है, डिट्टो, कहीं कॉमा फुल स्टॉप बिंदी का भी अंतर नहीं है उसके अंदर। सारे नियम वही चलते हैं। वो भारत गणराज्य संघ के लिए चलते हैं और ये समण संघ के लिए चलते हैं, दोनों ही एक से हैं। इसलिए ये जो समण संघ है, ये सारी बुराई जो संगठनों में और जितनी भी बुराई लोगों ने अब तक की है उन सबको छोड़ चुका है। और हम ये कहें ज्यादा बेहतर होगा कि समण संघ में ये बुराई कभी थी ही नहीं, क्योंकि संघ में कभी ये बुराई नहीं होती। संगठनों में ये बुराई होती है, इंस्टीट्यूट में ये बुराई होती है, जो लोग, लोगों ने छोटे-छोटे ग्रुप बना रखे हैं उसमें ये बुराइयां होती हैं, जहां ये प्रधान और जनरल सेक्रेटरी और पैसा इकट्ठा होता है, पद प्रतिष्ठा जहां पोजीशन होती है, जहां फूल मालाएं होती हैं, जहां मंच होता है, वहां ये दिक्कत होती है। यहाँ ना मंच माला है ना यहाँ फूल है। ये सारे यहाँ जितने भी समण संघ है सारे के सारे एक होते हैं। तो समण संघ से हम बच कैसे जाएंगे? समण संघ से इसलिए बच जाएंगे हम क्योंकि जैसा कि चुनाव आज के समय हो रहा है और आप देख रहे हैं पांच राज्यों में, जिसके पक्ष में ज्यादा लोग हो जाएंगे वो ज्यादा लोग नियम बनाएंगे, स्टेट को चलाने के नियम बनाएंगे। उनको जो संविधान है ये अधिकार देता है कि आप बाकी लोगों के लिए भी नियम बनाएं। ठीक वैसे ही संविधान भारत के तमाम लोगों को ये सुविधा देता है कि जितने लोग इकट्ठे हो जाते हैं संविधान उनकी बात को मान लेता है, चाहे बेशक उनका प्रतिनिधि लोकसभा में, राज्यसभा में या विधानसभा में है या नहीं है। बिना प्रतिनिधित्व के भी अगर लोग इकट्ठे हैं तो बात मानी जा सकती है, क्योंकि लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा में जो प्रतिनिधित्व होता है वो लोग ही होते हैं। दरअसल एक क्षेत्र के सब लोगों ने मिलके बहुमत से एक व्यक्ति को भेजा, तो वो व्यक्ति खास नहीं होता, उस व्यक्ति में कुछ नहीं है। वो जो लोग उसके पीछे खड़े हुए जिन्होंने भेजा है वो खास होते हैं। वो सिर्फ उनकी वॉइस होता है, उनका चेहरा होता है, वो मालिक नहीं है उन लोगों का। इस गलतफहमी को अपने दिमाग से निकाल दें कि जिसको हमने चुन के भेजा वो हमारा मालिक है। वो तो खुद कहता है कि मैं जनता का सेवक हूं, और वो सच में सेवक है। और ऐसा भी नहीं है कि वो जो प्रतिनिधित्व है अगर उसको आपने भेज दिया तो पांच साल रहेगा ही रहेगा, पांच साल की गारंटी है, ऐसा भी नहीं है। आप अगर चाहें तो पांच साल से पहले उसको हटा सकते हैं, उसको हटा सकते हैं, उसको भगा सकते हैं। बेशक ये संविधान में अधिकार नहीं है, मगर मॉरल ड्यूटी में आता है। मॉरल ड्यूटी में इसलिए आता है कि अगर लोग उसके विरोधी हो जाएं और उस पर दबाव डालें कि भाई तुम ठीक काम नहीं कर रहे हो, तुम इस्तीफा दो, तो जो मॉरल ड्यूटी होती है, जो मॉरल पनिशमेंट होती है, जो मॉरल दबाव होता है, वो संवैधानिक दबाव से भी ज्यादा होता है। क्योंकि संविधान जो बना है वो सबकी स्वीकार्यता से बना है, पूरे देश की स्वीकार्यता हुई है तब संविधान बना है। तो अगर लोगों की स्वीकार्यता नहीं है तो वो वहां मेंबर नहीं रह सकता, और उसके बाद भी वो इस्तीफा नहीं देता है तो उसकी जो वैल्यू है वो खत्म, वो उसकी वैल्यू खत्म हो जाएगी। यानी उसकी सारी वैल्यू जितनी भी लोगों के सामने है, क्योंकि लोग कहेंगे भाई तेरी तो विधानसभा या, या जो तेरा जो प्रतिनिधि है वो तो मान्य नहीं रहे, तो आखिर क्या कारण है? तो वो सारी बातें जितना भी है वो उसको पता रहता है, इसलिए वो अपने लोगों को नाराज नहीं करना चाहता और वो आपकी बात मानता है। और पूरे देश के लोग अगर इकट्ठे हो जाएं, पूरे देश के लोग अगर एक साथ आ जाएं, तो फिर जितने भी लोग प्रतिनिधि हैं उनको आपकी बात माननी पड़ेगी। ऐसा तब हुआ जब अंग्रेजों को यहां से भगाया गया, तो लोगों के पास में कोई सत्ता नहीं थी, लोग वहां कहीं मेंबर नहीं थे उसकी वायसराय की गवर्नमेंट में। मगर जब देश के लोगों की मूवमेंट बनी और हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन सारे के सारे जितने भी हैं धर्मों के नाम से, या गरीब अमीर या जितने भी पढ़े लिखे अनपढ़ जो भी हैं, जब सबने एक बार कहा इंकलाब जिंदाबाद, बदलाव जिंदाबाद, ये बदलना है, अंग्रेजों भारत छोड़ो, और उनके सामान का बहिष्कार करना शुरू किया, उनके मन को मानना शुरू किया, उनकी बात माननी बंद की, तो उनको लगा कि अब यहाँ काम नहीं कर पाएंगे हम, क्योंकि अब काम तो यही लोग करते हैं, पैदा तो यही लोग करते हैं, हम तो सिर्फ इनका पैदा किया हुआ खाते हैं, तो वो छोड़ के चले गए। कारण और भी रहे, क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वार भी इसका का-, कारण रहा, वो पूरा ब्रिटेन गरीब हो गया, बहुत फ्रंट पर लड़ना पड़ा, वो अलग बात है, मगर मूवमेंट चली।
वैसे ही मूवमेंट भारत में दो अप्रैल अट्ठारह को चली। दो अप्रैल अट्ठारह से पहले जो ऑर्डर आया था, जो समण समाज का एक हिस्सा है जिसको एस सी एस टी बोलते हैं, उसके अगेंस्ट में तो जितने भी प्रतिनिधि हैं चुने हुए, वो प्रतिनिधि उसमें शामिल थे और कोर्ट भी उसमें शामिल थी। तो लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं था, तो लोग सड़क पे आ गए, नेता नहीं आए, सड़क पे आए तो संविधान को पता चला और संविधान ने बात मानी और वो नियम दोबारा से जुड़ गया। ठीक ऐसे ही किसानों के साथ हुआ। किसान अलग अलग थे और सारे किसान एक साथ संघ में आए, उन्होंने अपना बात रखी, देर लगी उसको मगर मानी गई, बात मानी। इसका मतलब किसानों के पास भी एमपी एमएलए नहीं थे, प्रतिनिधि थे नहीं, और ना ही प्रतिनिधि थे दो अप्रैल के आंदोलन में। जो दो अप्रैल के आंदोलन में कोई एमएलए एमपी नहीं आया, ना कोई मिनिस्टर आया, और ना ही जब यहाँ से अंग्रेजों को भगाया गया तो उनके साथ में कोई गवर्नमेंट का या प्रतिनिधि चुना हुआ था। तो लोग जब सड़क पे आते हैं तो वो खुद संविधान होते हैं। लोग जब सड़क पे आते हैं, क्योंकि संविधान को लोगों ने बनाया है, लोगों ने उसको मान्यता दी है, पूरे देश के लोगों ने उसको मान्यता दी है, तब संविधान चलता है। तो जिस जिस मान्यता को लोग बदल देते हैं उसके लिए कहीं रूल पास नहीं होता। आपने ध्यान दिया होगा कि दो अप्रैल अट्ठारह को जो नियम था उसके लिए किसी लोगों ने अर्जी नहीं दी, ना पर्ची दी, अपने आप ही लिखा गया कि लोगों का विरोध था, लोगों ने एजिटेशन किया, लोग इसके फेवर में नहीं है, इसलिए लोगों के हक में ये बात वापस ली जाती है। पढ़ लेना आप उसमें, सो मोटो है, अपने आप लिया गया। इसलिए लोगों में बहुत ताकत होती है, जनबल में बहुत ताकत होती है, और इस ताकत को कोई आपको पहचानने देगा नहीं। ये जो संगठन है उनतीस लाख, और ये जो जनरल सेक्रेटरी और प्रधान हैं, और ये जो बड़े बड़े प्रमुख और नेता जो हैं हमारे, जितने भी तरह के संगठन बना रखे हैं, चाहे वो धम्म के हैं, चाहे वो राजनीति के हैं, चाहे वो लड़कों के हैं, चाहे वो अर्थशास्त्र के हैं, इकोनॉमिक के हैं, चाहे वो सामाजिक हैं, चाहे वो सरकारी कर्मचारियों के हैं, बस ये पाँच प्रकार के संगठन होते हैं। ये जो संगठनों के नेता हैं, ये हमारी समस्या है। दरअसल हमारी समस्या वो नहीं है जिनको दुश्मन दुश्मन करते हैं, वहाँ तक तो ये ना पहुँचे कभी, और ना ना वो दुश्मन आपके आड़े आता है, वो कभी नहीं कहता आपसे कि आप टूटो। ये नेता हमको तोड़ते हैं। आज भी जो संगठन इकट्ठे नहीं हो रहे हैं या इकट्ठे होने का ढोंग कर रहे हैं, उसमें नेता ही आड़े आ रहे हैं। ये सारे नेताओं ने जब से वी the people समण संघ में यहाँ लोग इकट्ठे होने लगे हैं और इसकी चर्चाएँ बहुत तेजी से होने लगी हैं और मारक क्षमता से होने लगी हैं, इकट्ठा होना पड़ेगा भाई, बिना इसके कोई रास्ता नहीं है, और इन संगठनों को छोड़ो और इन संगठनों को पैसा देना बंद करो, ये संगठन हमारे लिए जहर है। ये बातें जैसे जैसे आगे बढ़ रही हैं वैसे वैसे इन संगठनों की खलबली मची हुई है, इनके पेट में दर्द हो रहे हैं, क्योंकि इनकी ऐसा लग रहा है जैसे सत्ता जा रही हो, जैसे ये कहीं के चीफ मिनिस्टर हो इनकी चीफ मिनिस्टरशिप जा रही हो, ये जैसे ये कहीं के प्रधानमंत्री हो इनकी सीट छिन रही है, जैसे ये कहीं के कैबिनेट मिनिस्टर हैं इनकी मिनिस्ट्री जा रही है, कि जैसे कहीं के राजा हैं इनकी सल्तनत हिल रही है, ऐसा इनको लग रहा है। तो ये सारे चोर चोर इकट्ठे हो रहे हैं।
इकट्ठे होने का मतलब है कि वो आपस में अब इकट्ठे हो कह रहे हैं कि आओ भाई संगठनों को आपस में मिला लेते हैं। और ये संगठनों को आपस में कैसे मिलाने लगे हैं, इसको सावधान रहना। ये कहते हैं कि भाई हम संगठनों को ऐसे मिलाएँगे जैसे दूध आता है आजकल थैली में कि सब अपने अपने ब्रांड की दूध की थैली ले आओ और इस ड्रम में डाल दो, और हम लोगों से कहेंगे कि देखो इस ड्रम में सारे दूध की थैलियाँ आ गई हैं, अब हम सब इकट्ठे हो गए हैं। और जैसे ही लोग शांत हो जाएँगे कि हाँ भी इकट्ठे हो गए, इकट्ठे हो गए, तो ये अपने अपने दूध की थैली निकाल के ले जाएँगे। क्यों? क्योंकि खीर बनाने के लिए जो ये दूध की थैली लेके आए हैं, यानी इकट्ठा होने के लिए जो ये दूध की थैली लेके आए हैं या संगठन लेके आए हैं, उसका विलय नहीं किया इन्होंने। वो दूध की थैलियाँ फाड़ कर ड्रम में दूध नहीं डाला, वो थैलियाँ ऐसी की ऐसी हैं, उनके ब्रांड लेबल वैसे के वैसे हैं। यानी सारे संगठन आए तो हैं, बस हमें आई वॉश करने के लिए, हमें गुमराह करने के लिए कि हम इकट्ठे हो गए, मगर सब अलग-अलग आइडेंटिटी लेके आ रहे हैं। सबके प्रधान हैं, सबके जनरल सेक्रेटरी हैं, सबके संगठन हैं, सब अलग-अलग पर्ची काट रहे हैं और सब अलग-अलग हैं। तो भाई जब सारे अलग-अलग होके आओगे और दूध की थैलियाँ लेकर ड्रम में आओगे तो खीर नहीं बन सकती। खीर तो तब बनेगी जब थैलियाँ फाड़ो, दूध निकालो और थैलियों को फेंको। यानी कि जितने भी लोग हैं उन सबका विलय करके एक साथ करो और संगठनों के नामों को फेंको पीछे, और एक साथ एक जगह इकट्ठे हो और बिना किसी लालच के, बिना किसी कंडीशन के इकट्ठे हो, तब दूध इकट्ठा होगा। अगर ऐसा होता है तो फिर वो संघ बन जाता है, क्योंकि सारे इकट्ठे हो गए। और अगर ऐसा नहीं होता है तो वो संगठन रहता है और संगठन हमारा भला नहीं कर सकते। इसलिए समण संघ के अंदर कभी भी कोई भी नेता नहीं होगा, क्योंकि नेताओं का जो सिस्टम है वो हमारा नहीं है, वो मनुस्मृति का सिस्टम है। मनुस्मृति में साफ-साफ लिखा हुआ है कि एक राजा होगा, एक उसका महामंत्री होगा, महामात्य होगा, एक उसका कोषाध्यक्ष होगा, कोष मंत्री होगा उसका, कुछ उसके और दरबारी होंगे, और राजा जब जो चाहे वो करेगा, उसके मंत्री बस रहेंगे, बाकी प्रजा से कोई लेना देना नहीं है। प्रजा का सिर्फ एक काम है, हर साल लगान लो उससे, चाहे उसकी फसल हो या ना हो। ये कहता है मनुस्मृति। ये उसका स्ट्रक्चर है, ये उसके संगठन बनाने के नियम है। मनुस्मृति में कहीं नहीं लिखा हुआ कि आप प्रजा से पूछ के कोई नियम बनाएँगे, या राजा प्रजा का गुलाम होगा, या मंत्री बदले जाएँगे जब प्रजा चाहेगी, या प्रजा उसमें वोटिंग करेगी, या कभी दरबार लगेगा तो उसमें सारी प्रजा आएगी और प्रजा कहेगी कि अब हमें ये राजा पसंद नहीं है, अब हम इस राजा को नहीं चाहते। तो राजा जब मरता है तो उसके राज्य के चार टुकड़े हो जाते हैं, जो उसके चार लड़के हैं वो चारों के चारों राज कर लेते हैं, या वो आपस में मर कट के एक आदमी उसमें जो जीतता है वो राजा बन जाता है। इसलिए राज्यों के टुकड़े होते चले जाते हैं और वो छोटे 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 गांवों को लूट लूटते रहते हैं और वहाँ से पैसा लगान के रूप में इकट्ठा करते रहते हैं और खाते रहते हैं। ठीक यही काम संगठन करते हैं। जो एक संगठन का, एक पार्टी का, एक किसी ग्रुप का मंत्री बन गया, मुख्य बन गया, उसका प्रधान बन गया, वो मर जाएगा, सीट नहीं छोड़ेगा। उसके बाद जो उसकी संतान है वो अपनी संतानों को दे के जाता है, चाहे वो गद्दी है, चाहे वो दौलत है, चाहे वो धन है, चाहे जमीन है, चाहे जायदाद है, वो उन्हीं को दे के जाता है।
वो वही सिस्टम है। मगर बाबा साहब Ambedkar ने जो सिस्टम बनाया, वो समण संघ का सिस्टम है। उसमें भारत के जितने भी लोग आ रहे जा रहे हैं, वो सब बदलते रहते हैं। चाहे वो प्रधानमंत्री है तो एक नहीं रहता, उसकी संतान नहीं रहती। चाहे कुछ भी लोग उसको बदल देते हैं, क्योंकि लोगों की सुनी जाती है, लोगों का चलता है, लोगों की बात चलती है, उसको डेमोक्रेसी बोलते हैं, उसको गणतंत्र बोलते हैं, उसको प्रजातंत्र बोलते हैं। वो जो गणतंत्र और प्रजातंत्र है, वही समण संघ है। तो यहाँ जितने भी लोग इकट्ठे हो रहे हैं, उसी सिस्टम के तहत में इकट्ठे हो रहे हैं। ये सिस्टम से बेहतर कोई सिस्टम अभी तक है नहीं। किसी के पास हो तो उसका welcome है, वो लेके आ सकता है, समण संघ उसको एक्सेप्ट कर लेगा। और अगर किसी के पास नहीं है और कहीं कोई इससे बेहतर संगठन चल रहा है, कोई बेहतर सिस्टम चल रहा है, कोई अपने आप को कहता है कि समण संघ से बेहतर है, तो उसकी जानकारी मिल जाएगी, तो समण संघ उसमें ऑटोमेटिक विलय हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा। क्योंकि संघ हमेशा एक रहता है, संघ दो नहीं बन सकते। अगर संघ के कोई नियम को बदलाव हुआ जाएगा, कहीं व्यक्तिवाद पैदा होगा, या पैसा लेंगे, या जमीन जायदाद बनाएंगे, या निर्णय कोई आदमी करेगा, या दो चार आदमी करेंगे, या दो चार आदमियों के नाम इसकी रजिस्ट्री हो जाएगी, या इसके मालिक हो जाएंगे, या इसमें कहीं कुछ ऐसा हो जाएगा, छोटा बड़ा ऊंच नीच हो जाएगी, तो फिर ये संगठन बन जाएगा, तो फिर संघ नहीं रहेगा। तो संघ एक ही रहेगा, उसके नियम पुराने हैं, वही चलेंगे। इसलिए हर व्यक्ति जो बुद्धिमान है, हर व्यक्ति जो चिंतन करता है, वो खूब सोचे, खूब जम के सोचे, और समण संघ से बेहतर कहीं विकल्प मिलता हो तो बताए, और अगर नहीं मिलता है तो इसमें पूरी ताकत से काम करे, काम करे। क्योंकि समण संघ में कोई पद नहीं होता, कोई पदाधिकारी नहीं होता, इसलिए सबको यहाँ काम करना पड़ता है। यहाँ सारे पदाधिकारी होते हैं। काम करेंगे तो जीतेंगे। समण संघ बातों से नहीं चलता। समण संघ का सिद्धांत है कि हर व्यक्ति को यहाँ काम करना पड़ता है। एक छोटी सी कहानी आपको सुना देता हूं। आपने थुलतुल बहुत सुना होगा, थुल थुल कहते हैं, ये बड़ा थुलतुल है। थुलतुल का मतलब है मोटा है, कह रहे बड़ा थुलतुल है। और थुलतुल का जो उल्टा शब्द पाली में है वो है चुल्ल। चुल्ल माने होता है पतला और थुल माने होता है मोटा। तो एक जेतवन बिहारा की कहानी है ये, बुद्ध के समय की, भिक्खु समण संघ के समय की। वहां एक थुल्ल तिस्य नाम का एक बुद्ध की बुआ का बेटा बुढ़ापे में भिक्खु बनने के लिए आया और वहां भिक्खु बन गया। वो बूढ़ा था, थुल्ल था, मोटा था, खा खा के मोटा हो गया। तो जो जवान वो थे, भिक्खु थे, उन्होंने ये सोचा कि ये उम्र इसकी ज्यादा है तो ये सीनियर भिक्खु होगा और इसकी सेवा करनी चाहिए। तो वो उसके हाथ पैर दबाते थे, उसकी मालिश वालिश करते थे, उसकी बात मानते थे। नियम ये है भिक्खु संघ में, और समण संघ का भी ये नियम है कि जो व्यक्ति पहले काम करने आता है वो सीनियर होता है, और जो व्यक्ति बाद में काम करने आता है वो जूनियर होता है। पुराना नियम है, तो यहां भी वही नियम चलता है, उम्र से नहीं चलता।
जो थुल्ल तिस्से है वो बुढ़ापे में आया भिक्खु बनने के लिए, और जो नौजवान भिक्खु थे वो पहले भिक्खु बन गए। तो कायदे से थुल्ल तिस्स को उन जवान भिक्खुओं को नमस्कार करना चाहिए और उनसे सेवा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि वो सीनियर नहीं है। मगर वो झूठ बोलता था। तो वो जब जवान जो भिक्खु थे उन्होंने उससे पूछा कि आपकी उम्र कितनी है। तो उम्र का मतलब होता है कि आपने समण संघ यानी भिक्खु संघ कब ज्वाइन किया, वो बताइए। तो वो गोल बोल करके कहता है, भाई हमें तो पता नहीं कितने दिन हुए कितने नहीं, हम तो काफी बूढ़े हैं। तो जो जवान भिक्खु थे वो समझ गए कि ये बताना नहीं चाहते और ये भिक्खु अभी बने हैं और ये सेवा करा रहे हैं। तो जवान भिक्खु जो थे वो सीनियर थे, तो उन्होंने उस भिक्खु को डांटा, उसको फटकारा, उसको अक्कोसी कहा, आक्रोश किया उसके ऊपर। तो उसको कहा कि भिक्खु का नियम आपको पता नहीं है, विनय का नियम आपको पता नहीं है, आप भिक्खु बन गए हैं, नियम विरुद्ध बातें की, ऐसे कोई गाली गलौज नहीं की, नियम उनको समझाए। जब उनको नियम सम-, समझाने लगे जवान भिक्खु, तो वो जो थुल्ल तिस्स जो मोटे भिक्खु थे, जो बुद्ध की बुआ के बेटे थे, उनका खून में थोड़ा दम आ गया कि भाई हम तो बुद्ध के तथागत के बुआ के बेटे हैं और वो हमारा रिश्तेदार है। और वो बड़ी ऐंठ में वहां से उठे और बड़े तंतनाते हुए बोले कि हम तुमको जड़ से खत्म कर देंगे, हम बताएंगे हम कौन हैं, हम तुमको भिक्खु संघ में रहने नहीं देंगे। और ऐसा कहते हुए वो दंदनाते हुए, गुस्से में तिलमिलाते हुए और तथागत यानी बुद्ध के पास पहुंच गए शिकायत करने। भंते मुझे ऐसा कहा, मुझे मारा, मुझे गाली दी, मुझे जीता, मतलब मेरी बेइज्जती की और मुझे आक्रोश किया, ऐसा करके उन्होंने वहां कहा। तो बुद्ध तो सब जानते थे, क्योंकि बुद्ध बहुत आगे तक का देख लेते थे, बहुत विशाल चिंतक रहे हैं, दुनिया में उनसे बेहतर कोई अभी तक आगे का देखने वाला चिंतक रहा नहीं, जैसा उनका व्यक्तित्व है और जैसी उनकी भाषा हम धम्मपद में या और भी जगह पढ़ते हैं उसके हिसाब से। तो उन्होंने ये कहा कि भाई जो व्यक्ति ऐसा सोचता है कि मेरी बेइज्जती की, मुझे आक्रोश किया, मुझे ऐसा डांटा, मुझे ऐसा फटकारा, ऐसा कहा वैसा कहा, वो व्यक्ति अपने आप को कभी नहीं जीत सकता, यानी वो निब्बान प्राप्त नहीं कर सकता, वो अपने दुखों से मुक्त नहीं हो सकता, और जो दुखों से मुक्त नहीं हो सकता वो दूसरे को उपदेश भी नहीं दे सकता, वो दूसरे को कुछ बता भी नहीं सकता। इस बात को दो तरीके से वो बोलते हैं और दोनों का मतलब सेम ऐसा ही है। तो समण संघ के अंदर अगर आप में कहीं कोई पद की, कहीं कोई बहुत ज्यादा विद्वता की, कहीं कहीं आपको ऐसा मान सम्मान अभिमान गुमान, कोई आपको अमीरी का, या आपको लगता है बहुत ज्यादा विद्वान हो, आपको लगता है कि बहुत अच्छा आप बोलते हैं, आपको लगता है कि आपने बहुत बढ़िया काम किया है, आपको लगता है कि आप बहुत ज्यादा लोगों को इकट्ठा कर सकते हैं, आपको लगता है कि आप बहुत ज्यादा अच्छा पढ़ सकते हैं, आपको लगता है कि आप बहुत ज्यादा ये काम कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, और उस काम का अगर आपको गुमान अभिमान या कुछ ऐसा नेगेटिव फीलिंग है तो इसका मतलब उससे समण संघ को फ़ायदा नहीं होने वाला है। और समण संघ की बात तो छोड़िए, उससे आपको भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। इसलिए समण संघ में यहाँ साधारण व्यक्तित्व के रूप में अगर यहाँ आप आते हैं और यहाँ एक साधारण व्यक्तित्व के रूप में एक एज ए ह्यूमन यानी पुग्गल बन के काम करते हैं, एक व्यक्ति बन के काम करते हैं तो आपका भी भला होगा, श्रमण संघ का भी होगा और आपके बच्चे बचेंगे भी। और रत्ती भर भी अगर आपने कोई बुराई अपने अंदर डाली हुई है और आप ये सोचते हैं कि समर संघ ऐसा है, क्योंकि समण संघ आपको बहुत कुछ देगा। अगर आप समण संघ को सिर्फ़ और सिर्फ़ एक सामान्य चीज़ें जो होती हैं मनुष्य की वो दें, कोई स्पेशल चीज़ नहीं चाहिए, यानी आपकी मेहनत, और वो मेहनत जो सादगी के साथ है तो वो ही रिज़ल्ट आएँगे जो रिज़ल्ट बुद्ध के बाद सम्राट अशोक के समय आए थे। और जब आप बारह सौ और चौदह साल तक बहुत बढ़िया ज़िंदगी जी आपने, ना आपकी मूछ कटी, ना आपके बाल कटे, कोई लड़ा पीटा नहीं, इसका कोई हिस्ट्री नहीं है, वही टाइम दोबारा से आ जाएगा अगर आप उसमें स्थापित हो जाते हैं। और अगर आप उसमें स्थापित नहीं हो पाते हैं और छोटी छोटी बातों में लगे रहते हैं तो वही पतन होगा आपका जो पतन तब हुआ जब ये कहानियाँ बनी और लोगों ने आपके अंदर वो बुराइयाँ डाल दी जो panchseela से हटकर थी, panchseela के उलट थी। इसलिए हमारा अभी तो सिर्फ़ एक काम है और वो काम है समण संघ को सिद्ध करना, समण संघ को साधु कहना, समण संघ को साधु साधु कहना और समण संघ में आना और समण संघ के बारे में लोगों को बताना और समण संघ के लिए लगातार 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 काम करना। और काम सिर्फ़ एक है, जिद्द है जुड़ने की, जुड़ेंगे और जीतेंगे। और ये जिद्द हमारी इतनी बुरी जिद्द है कि हम हर हालत में जुड़ के रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। नौ महीने से ये कार्यक्रम चल रहा है। दो अप्रैल को हम नागपुर में जुड़ेंगे दीक्षा भूमि में। जो लोग नागपुर के आसपास हैं या जो नागपुर देखना चाहते हैं या नागपुर जाना चाहते हैं वो अपनी टिकट को रिजर्व करा लें। वहाँ रुकने का अरेंजमेंट है। तीस चालीस लोगों ने अपनी टिकटें करा ली हैं, बाकी लोग वहाँ मिलेंगे। पाँच सौ से ज़्यादा लोग आपको नागपुर में मिलेंगे, दीक्षा भूमि में है। फोन नंबर यहाँ डाल दें। सत्रह जो तारीख है, सत्रह अप्रैल को लखनऊ में मीटिंग है। लखनऊ में लोधी भवन है, वहां पर मीटिंग फिक्स हो गई है। दिल्ली की मीटिंग की जगह फिक्स होने के लिए गई हुई है, जैसे ही वहां से अप्रूवल आ जाएगी वो आपको बता दी जाएगी। छह तारीख को हरियाणा में पानीपत में मीटिंग है, जो लोग पानीपत जाना चाहते हैं वो छह मार्च को पानीपत में जा सकते हैं। और इसी तरह से यहाँ राजस्थान में मीटिंग लगने वाली है। दिल्ली के अंदर सत्ताईस तारीख ये जो संडे आ रहा है, यहाँ विकासपुरी बुद्ध विहार है, यहाँ पर मीटिंग है। फुल डे की अपने छह पराठे साथ लेके आए, लगातार आपको बताया जा रहा है। इसके अलावा और भी मीटिंग लगने वाली है और जो लोग मीटिंग लगा सकते हैं, दस आदमी की, पांच आदमी की, बीस आदमी की, वो लगाते रहें, क्योंकि जुड़ने के लिए हमें मिलना जरूरी है और मिलने के लिए मीटिंग करनी जरूरी है। और जितनी जल्दी हम जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीत जाएंगे। और जहां जहां लोग जुड़े हैं वहां वहां जीत जीते हैं, और जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, और जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीत जीते हैं और जितने जुड़े हैं उतने जीते हैं। और जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं। पहले जुड़े थे तब जीते थे और अब फिर जुड़ रहे हैं हम और फिर जीत रहे हैं और जल्दी ही हम पूरी तरह से जीत जाएँगे। इसमें हर व्यक्ति पूरी ताकत लगाकर काम करेगा तो बहुत जल्दी जीत जाएँगे। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ Saranam Gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu साधु साधु।